स्वागत है आपका हैक क्राइम के Episode 2 में और इस एपिसोड में स्टार्टिंग में ही एक लड़की को दिखाया जाता है जो बहुत ही ज्यादा परेशान है और वो अपने पापा को फोन करती है। उसके पापा कहते हैं तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ, कोई बात नहीं, अगली बार हो जाएगा। और इससे पहले मैं ये बता दूं कि इस एपिसोड का नाम है स्किन गेम और इस एपिसोड में आपको बहुत मजा आने वाला है। हैक क्राइम वेब सीरीज की सबसे बड़ी अच्छी बात है कि इसके सारे एपिसोड्स अलग अलग है और इसके एपिसोड की एंडिंग एपिसोड में ही हो जाती है। अब वो लड़की बहुत ज्यादा रो रही होती है, उसके पापा बोलते हैं क्या हुआ बेटा क्या हुआ, और वो बोल देती है I am sorry पापा, और उसके बाद वो फांसी से लटक जाती है। उसके बाद सीधा कहानी स्विच हो जाती है शक्ति के घर में। हमारी जो हैकर गर्ल है उसकी मॉम परेशान है कर्जदारों से और मकान मालिक से, वो उनसे पैसे मांगते रहते हैं मांगते रहते हैं मांगते रहते हैं। उसके बाद शक्ति बोल देती है अपनी माँ से कि बस अब और इस घर में नहीं रहना है, हम अपने गांव जाएंगे, अपने हिस्से की जमीन लेंगे और वापस आएंगे। उस, उसकी माँ उससे गुस्सा करती है और बोलती है कि गांव के बारे में बात नहीं करने का तो नहीं करने का, और उसकी माँ उसे लड़के चली जाती है। फिर ये कहानी हेडक्वार्टर्स में जाती है, पुलिस हेडक्वार्टर्स में उसी लड़की का बाप आता है और पता चलता है कि वो एक ब्रिगेडियर है। और फिर वो कहता है कि मेरी बेटी के जो केस कहता है इसमें उसका केस ये कहता है कि उसने सुसाइड किया है, लेकिन मुझे लगता है कि मेरी बेटी ने सुसाइड नहीं किया। मैं आर्मी में लोगों को फिजिकल और मेंटल ट्रेन करता था और मैं एक इंसान की बॉडी लैंग्वेज से पता लगा सकता हूं कि उसके मन में क्या चल रहा है, और मैं आपके पास इसलिए आया हूं ताकि आप ये ना बोले कि ये एक सुसाइड है। तो प्लीज आप कुछ पता लगाइए और इस केस को वापस रीओपन करके इस केस पे काम कीजिए। अब आशुतोष सर अपने हैकर वाली टीम को कहते हैं कि हमारे तरीके से इस केस को खंगालते हैं और ये जो लड़की मरी है उसके बारे में पता लगाते हैं। उसके बाद हैकर्स अपना काम करने लग जाते हैं। शक्ति जो है उसके कॉल डिटेल्स, उसके फ्रेंड्स, उसके व्हाट्सएप, उसके इंस्टाग्राम, सारी चीजें पता लगाने में लग जाते हैं, लेकिन कोई भी क्लू उन्हें नहीं मिलता है। लेकिन फाइनली एक क्लू मिलता है कि जो लड़की है वो कुछ दिनों से परेशान रह रही थी, कोचेस से आर्ग्यूमेंट कर रही थी और क्रिकेट के सिलेक्शन के लिए वो जब गई थी तो उसने अंडर परफॉर्मेंस की थी, उसने कुछ दिनों से अपने पोस्ट भी कम कर दिए थे। फिर शक्ति को बैंक अकाउंट के जरिए पता चलता है कि इस लड़की ने मरने से एक दिन पहले नया फोन खरीदा है। अब जिगर और गिरीश, गिरीश वही है आशुतोष सर का कजन, मरने से पहले कौन नया फोन खरीदता है यार। शक्ति बोलती है कुछ तो मिस हो रहा है मेरे से, और जिगर बोलता है कि हाँ हाँ मुझे पता है क्या मिस हो रहा है, ठंडी हवा, हमको हवा नहीं मिलती है, और कॉपी से हवा करता रहता है उसको। फिर शक्ति को गुस्सा आ जाता है और बोलती है रुक जा यार, थोड़ा दिमाग तो लगाने दे कि क्या हो रहा है गेम में, और उन्हें कुछ भी क्लू नहीं मिलता है बस इस क्लू के अलावा कि उसने एक नया फोन खरीदा था। और फिर ये कहानी स्विच हो जाती है एक और लड़की पे जिसका नाम पिया होता है, और वो बहुत ज्यादा परेशान होती है क्योंकि उसको एक मैसेज आ रहे होते हैं और वो मैसेज किसके होते हैं वो बताऊंगा अभी थोड़ी देर बाद में। और इसके बाद वो अपने मॉम और डैड को देखती है और उसके बाद अपना रूम बंद कर लेती है और वहां पे किसी और को अपनी पिक्चर्स भेजती है और वो बहुत ज्यादा रो रही होती है और वो पिक्चर्स न्यूड पिक्चर्स होते हैं। इसके बाद कहानी जाती है ऑफिस में और वो लोग उस सुसाइड किए हुए लड़की का फोन खंगालते हैं। जब उसका फोन देखते हैं तो उसने सारी चीजें डिलीट कर दी होती है और तभी शक्ति उसका डिलीटेड डेटा जो होता है वापस रिकवर करती है और उसमें देखते हैं उसके बहुत सारे वीडियोस है और कोई लड़का है जो उसे बहुत ज्यादा ब्लैकमेल कर रहा है। अब वो लोग उसके इंस्टाग्राम में भी घुस जाते हैं और देखते हैं कि सबसे ज्यादा किसने पोस्ट लाइक्स किए है, कमेंट किया है, और तब पता चलता है कि राहुल नाम का एक बंदा है जो कि रूही को फॉलो कर रहा था। अब रूही वही लड़की है जिसने सुसाइड किया है और फिर उसकी प्रोफाइल से पता चला एक और लड़की की प्रोफाइल को लाइक और कमेंट कर रहा है जिसका नाम है पिया। और फिर आशुतोष कहता है कि हमें पता है कि वो ब्लैकमेल कर सकता है पिया को, तो क्यों ना हम उसे पकड़ ले, लेकिन उनके पास कोई एड्रेस नहीं होता। फिर जिगर जो है वो उठता है और कहता है सर उसके घर का एड्रेस तो नहीं पता है हमें, लेकिन हमें उसका स्कूल पता है और पिया का जो स्कूल है उसने पोस्ट डाली है अपनी स्कूल ड्रेस में अपने इंस्टाग्राम पे। इस वजह से जिगर बोलता है कि हम उसके स्कूल जाके पता कर सकते हैं कि पिया कौन सी क्लास में है और वो कहां रहती है। आशुतोष और शक्ति जो है पिया के स्कूल पहुंच जाते हैं और वहां जाके पता लगाते हैं कि पिया कहाँ है, लेकिन पिया दिखाई जाती है वॉशरूम में। उसी लड़के का बार बार मैसेज आ रहा होता है कि ऐसा करो ऐसा करो, और फिर प्रिया अपने बैग से कंपास निकालती है और कहती है प्लीज ऐसा मत करो। इसके बाद सीन चेंज हो जाता है। आशुतोष और शक्ति कहते हैं कि प्लीज हमें पिया से मिलने दीजिए, और प्रिंसिपल कहते हैं कि हम तुम्हें पिया से मिलवा तो देंगे, आपको बात तो करा देंगे, लेकिन उनके पेरेंट्स आ जाएंगे तभी। और वो पूछते हैं कि हुआ क्या है। आशुतोष बोलते हैं कि वो मैं पिया से मिलने के बाद ही बताऊंगा। और तब एक खबर आती है कि पिया स्कूल में नहीं दिख रही है कहीं भी, और पिया जो है अपने टेरेस पे जाके सुसाइड करने ही वाली होती है। तब तक उसका कंपास जो है वो नीचे गिर जाता है और शक्ति उसको ग्राउंड में ढूंढ रही होती है और देखती है कि ऊपर पिया चढ़ी हुई है सुसाइड करने के लिए, और वो फटाफट से जाती है भाग के लिफ्ट में। आशुतोष सर भी भाग के जाते हैं और फिर जैसे ही पिया कूदने वाली होती है शक्ति आके बोलती है प्लीज रुक जाओ, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। और वो लड़की कहती है आप मेरी मदद नहीं कर सकती। शक्ति कहती है मैं तुम्हारी मदद करूंगी, आज से वो तुम्हें ब्लैकमेल नहीं करेगा। आशुतोष सर भी उससे पीछे पीछे जा रहे होते हैं और वो कहती है कि प्लीज मत कूदना मत कूदना। तो वो बोलती है पिया का पैर फिसल जाता है, लेकिन आशुतोष सर उसे बचा के ले जाते हैं। पिया को बिठाया जाता है सामने। आशुतोष सर बोलते हैं कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ है सब सच सच बता दो, हम उस लड़के को जरूर पकड़ेंगे और उसे कड़ी से कड़ी सजा देंगे। और फिर पिया सब कुछ बता देती है कि वो मैं इससे कुछ महीनों पहले ही मिला था, उसने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी, उसके फ्रेंड्स जो थे मेरे भी फ्रेंड्स थे, मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लूं, और फिर हमारी बातें होने लग गई। और फिर उसने कहा कि मैं तुम्हें पसंद करता हूं, और पिया ने उसका जो प्रपोजल है एक्सेप्ट कर लिया। और फिर वो सब कुछ बताने लग जाती है कि हमें वीडियो कॉल्स पे बात होने लग गई, लेकिन सडनली वो मुझसे पिक्चर्स मांगने लग गया और बहुत सारी गंदी गंदी बातें करने लग गया। फिर मेरा जो माइंड है वो भाई ब्लो हो गया और उसे सब कुछ पता रहता था कि मैं कहां जाती हूँ, क्या करती हूँ, किससे बात करती हूँ, मम्मी पापा के फोन नंबर्स भी। और फिर शक्ति उसका फोन चेक करती है और कहती है कि ये ऐप तुम्हारे फोन को मिरर करता है, बातों ही बातों में उसने कोई लिंक क्लिक करवाया होगा और ये ऐप तुम्हारे फोन में इंस्टॉल हो गया। इस वजह से वो पर्सन तुम्हें मिरर करता है और तुम्हारी सारी बातें जानता है। मेरे मम्मी पापा मुझे बहुत ज्यादा शर्मिंदा करेंगे और आज के बाद वो मुझसे बात भी नहीं करेंगे। लेकिन उसके मम्मी पापा उसके पास आते हैं और उसे गले लगाते हैं और कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम हमारी बेटी हो और तुम बहुत अच्छी हो। और फिर आशुतोष सर कहते हैं कि एक बात बताओ, देखो इनके चेहरे को, ये तुम्हारी किस बात से परेशान होंगे, तुम्हारे होने से या ना होने से। इसके बाद शक्ति कहती है कि साला इस पे तो क्रश आने लग गया है मेरे को, यानी वो आशुतोष सर से कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंप्रेस हो जाती है। उसके बाद हैकर्स पता लगाते हैं कि ये जो बंदा है वो है कौन और ये क्यों ऐसा कर रहा है। और फिर वो पिया को बोलते हैं कि तुम अब सेफ हो। इसके बाद वो लोग सोचते हैं इसका पता कैसे लगाए, क्योंकि इसके फोन में जो ऐप वो यूज करता है चैटिंग के लिए हम ट्रेस नहीं कर सकते और जो आईडी है इसकी वो बहुत ही अलग अलग नंबरों से बनाई गई है, तो उसका भी ट्रैकर नहीं है हमारे पास। फिर शक्ति कहती है कि हम उसको उसी तरह पकड़ेंगे जिस तरह वो लोगों को पकड़ता है, यानी कि उसके ही स्टाइल में। और फिर पिया को एक नया फोन दिया जाता है, वो नए फोन से उसको मैसेज करती है और वो इंसान बोलता है कि तुम्हारा फोन क्यों चेंज हो गया, और पिया कहती है मेरा फोन टूट गया था। और उसके बाद पिया पूछती है कि तुम कैसे जानते हो ये सब, और वो बोलता है मैं बहुत कुछ जानता हूं। और वो बोलता है कि तुम पिक्चर सेंड करो जैसा मैंने पिछली बार बोला था। शक्ति और सारे पुलिस वाले शॉक्ड हो जाते हैं। और फिर शक्ति जो है पिया को समझाती है कि देख तू मना भी कर सकती है या फिर उसको पकड़वाने में हमारी हेल्प भी कर सकती है। पिया बोलती है तुम प्रॉमिस करो उसको जरूर पकड़ोगे, और फिर शक्ति उसे प्रॉमिस कर देती है। पिया एक पिक्चर सेंड करती है जिसमें एक लिंक होता है। इसके बाद जैसे ही वो पिक्चर पे क्लिक करता है उसके फोन में ये हैकर्स घुस जाते हैं और फिर वो जो इंसान है वो किसी और ग्रुप में चला जाता है और उस ग्रुप में पिया की जो पिक्चर्स है वो सेल करता है। जितने ज्यादा लोग जितना पैसा लगाएंगे उसको उतना ही प्रॉफिट होगा। लेकिन फिर भी वो जो ऐप यूज करते हैं चैटिंग के लिए उसका कोई भी ट्रैकर नहीं होता है और ये लोग फिर से परेशान हो जाते हैं कि इसको कैसे ट्रैक करें। और फिर शक्ति सोचती है कि क्या होगा क्या होगा, कैसे ट्रैक करें कैसे ट्रैक करें। और फिर उसे आइडिया आता है कि अरे उसका वाईफाई हम उसके फोन में है, उसका आईपी एड्रेस से उसकी लोकेशन पता लगा सकते हैं। और फिर शक्ति पता लगा लेती है वाईफाई से उस इंसान का और फिर वो जाते हैं रेस्टोरेंट में। रेस्टोरेंट में जब वो एंटर करते हैं तो देखते हैं कि यहां तो सभी लोग फोन यूज कर रहे हैं, सभी लोग कुछ ना कुछ टाइप कर रहे हैं। और शक्ति परेशान हो जाती है कि अब कैसे पता लगाऊं कि असली ब्लैकमेलर कौन है, अगर हमने दूसरे को पकड़ लिया तो वो सतर्क हो जाएगा और कुछ भी कर सकता है। इसके बाद शक्ति सोच रही होती है सोच रही होती है, तभी जो बिडिंग होती है, जो नीलामी होती है वो खत्म हो जाती है। और फिर शक्ति और सोचने लग जाती है कि क्या करूं क्या करूं, और फिर सोचती है कि वो तो फोन पे ही है ना, तो क्यों ना मैं उसे कॉल कर लूं। और जैसे ही वो कॉल करती है उसको, वो देखती है कि वो जो इंसान है वो कोई लड़का नहीं, वो तो एक लड़की है। और उसका दिमाग घूम जाता है कि ये लड़की हो के ऐसा क्यों कर रही है। इसके बाद वो उसके पास जाती है और दोनों लड़कियों का जब नाम लेती है तो उसके जो तोते हैं वो उड़ जाते हैं और फिर शक्ति उसे पकड़ लेती है। इसके बाद उस लड़की को हिरासत में ले लिया जाता है और पूछा जाता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो वो बोलती है कि डिमांड थी, मैंने सप्लाई कर दी और इसी की डिमांड चल रही है। और फिर आशुतोष जो है वो उस पर गुस्सा हो जाता है और कहता है इस पे दो चार चार्जेस हैं और ठोक और तब जाके इसके दिमाग जो है ठिकाने पे आएगा। इसके बाद जो कहानी है वो पुलिस स्टेशन पे ट्रांसफर हो जाती है और शक्ति जो होती है वो सबसे पूछती है कि कितने क्रिमिनल्स अभी तक पकड़े गए हैं जो इस केस में शामिल थे। और इसके बाद वो कहती है कि मैं एक को भी नहीं छोड़ूंगी और ये एपिसोड टू जो है यहीं खत्म हो जाता है।
एपिसोड थ्री के लिए आप लोग वेट कीजिए और इस बंदे का चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगी तो भाई प्लीज कमेंट भी कर देना और ऐसी वीडियोस आती रहेंगी आप लोगों के सामने। तब तक के लिए मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye see you.